Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. So guys, जैसे कि आप सभी को इन्फॉर्म किया जा रहा है, मैंने आपको प्रीति मैम ने बताया था कि जब भी आपके Admit Card आएंगे आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। सो, इस वीडियो में मैं आपके Admit Card के रिगार्डिंग ही बात करने वाली हूँ। BA program, BCom program, BA English honours और बाकी सभी के BCom honours and all, उन सभी स्टूडेंट्स के Admit Card Released हो चुके हैं। ओके, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देती हूँ। हम बात कर लेते हैं कि Admit Card download कैसे करना है, Admit Card या फिर आपका हॉल टिकट। देखो, कैंपस आपका नॉर्थ है या साउथ है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वो डालना है। Then soul roll number आगे एग्जाम्पल दे रखा है, बिल्कुल ऐसे ही डालिएगा बीच में डैश डैश करके। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है, जैसे चार स्लैश मार्च दो हज़ार दस दे रखा है, बिल्कुल वैसे ही। एंड स्टूडेंट का नेम, स्टूडेंट का नेम वही लिखा जाएगा जो आईडी कार्ड पर मेंशन है। उसके बाद आपको शो पर क्लिक करना है और आपका Admit Card ओपन हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर आपको किसी का Admit Card ओपन करके नहीं दिखाया है, लेकिन मैं उसके आगे का आपको बता देती हूँ। जब आप Admit Card ओपन करेंगे तो सबसे नीचे जाना स्क्रॉल करके, वहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन आता है, तो उस प्रिंट पे क्लिक करना। प्रिंट पे क्लिक करने के बाद उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके सेव कर लेना। ठीक है स्टूडेंट, और उसका जो प्रिंट आउट है आप वो निकलवा लेना। प्रिंट आउट आपकी मर्ज़ी है, आप ब्लैक निकलवाएं या वाइट या फिर कलरफुल, वो आपकी मर्ज़ी है। बाकी ये है कि उसको लेमिनेट मत करवाना, लेमिनेट हुआ हुआ Admit Card हॉल में अलाउ नहीं किया जाता है, वो आप लोगों को मना कर देंगे। ठीक है, सो इस चीज़ का ध्यान रखिए। बाकी अगर आप लोगों को इसके अंदर कोई डाउट आ रहा है या कोई भी प्रॉब्लम आ रही है कि मैम Admit Card download नहीं हो पा रहा, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या telegram Channel पे बोल दीजिए। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि आपके एग्ज़ाम से पहले आप इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को अच्छे से करके जाइएगा। चैनल पर आपको आपके कोर्स के according important questions already provided हैं, सो प्लीज़ आप उन पर फोकस कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। So thanks for the watching and best of luck all.